Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। प्रेगनेंसी में गैस बनना, देखिए पेट फूलना और गैस बनना, इस समस्या से बहुत सारी गर्भवती महिलाएं परेशान होती हैं। देखिए सभी लोगों को, चाहे आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं हैं, कुछ गैस अवश्य बनती है। पाचन तंत्र में गैस दो तरह से फंसती है, या तो जब आप हवा निगलते हैं जब, या फिर जब बड़ी आंत मलाशय में मौजूद बैक्टीरिया हजम न किए गए खाने को अलग-अलग करते हैं तो गैस बनती है। आमतौर पर एक व्यक्ति औसतन पंद्रह बार गैस पास करते ही हैं। पेट में कुछ गैस हवा निकलने की वजह से भी होती है और यह आमतौर पर डकार के जरिए बाहर आती है। बहरहाल आपको प्रेगनेंसी में सामान्य से ज़्यादा गैस हो सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि आपके शरीर में प्रेगनेंसी हार्मोन्स प्रोजेस्टेरोन का स्तर बहुत ज़्यादा होता है। इसकी वजह से पूरे शरीर में मुलायम मांसपेशियां ऊतक शिथिल हो जाते हैं। इनसे पाचन में मदद करने वाली मांसपेशियां भी शामिल हैं। इसकी वजह से आपको सामान्य से ज़्यादा गैस, फुलावट और असहजता महसूस हो सकती है और ऐसा गर्भावस्था की शुरुआती में भी हो सकता है। आपको सामान्य से ज़्यादा डकार भी आ सकती है। प्रेगनेंसी में अक्सर पेट बढ़ने पर कपड़े ढीले करने की ज़रूरत महसूस होती है, मगर चाहे अभी आपका बढ़ा हुआ पेट दिखाई ना दे रहा हो तो भी गैस और फुलावट से राहत पाने के लिए आपको शायद पेट फूल जाता है गैस के कारण, तो आपको पेट पर बहुत ज़्यादा खिंचाव महसूस होता है। इसकी वजह से आपको कपड़े बहुत ज़्यादा टाइट लगने लगते हैं। प्रेगनेंसी के बाद के चरण में आपका बढ़ता हुआ बच्चा पेट में जगह घेरने लगता है। इसकी वजह से पाचन क्रिया और स्लो हो जाती है। साथ ही बच्चे द्वारा पेट पर दबाव डालने की वजह से आपको खाना खाने के बाद और ज़्यादा फुलावट महसूस हो सकती है। ऐसा खासतौर पर भारी भोजन करने के बाद हो सकता है। किन खाने की चीज़ों के सेवन से गैस और पेट फूलने की संभावना ज़्यादा रहती है? जब बड़ी आंत में बैक्टीरिया हजम न हुए खाने को पचाने का काम करता है तो इस क्रिया में गैस की उपज होती है। ये बिल्कुल नॉर्मल है। कुछ लोगों का पाचन तंत्र बहुत ही सेंसिटिव होता है या उसे कुछ खाने को पचाने या अवशोषित करने में मुश्किल होती है। जिन खाने को पचाने में आपको मुश्किल हो तो उसे आपको अवॉइड ही करना चाहिए। इनकी वजह से कुछ लोगों को पेट दर्द या फुलावट हो सकती है। जैसे कि कुछ खाने में कार्बोहाइड्रेट्स और शुगर की मात्रा ज़्यादा होती है तो उस खाने को आपको नहीं खाना है। अब बात करते हैं कि आ, कौन से सब्जी और फल को अपने खाने में एक लिमिटेड मात्रा में रखना चाहिए जिन्हें हजम करने में कभी-कभी प्रॉब्लम हो सकती है। सेब, एप्पल खाने में प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि एप्पल इजीली हजम नहीं होता है। खुबानी, हरी गोभी, फूल गोभी, लहसुन, मटर, आम, मशरूम, प्याज, आड़ू, नाशपाती, सूखे आलू बुखारे, तरबूज, चेरी, कुछ दाल, दलहन और बीन्स जैसे छोले, अरहर, तुहर की दाल, राजमा, इन सब चीज़ों को भी हजम करने में प्रॉब्लम हो सकती है। कभी-कभी तो ऐसा देखने को मिलता है कि कुछ लोगों को ऐसे खाने से गैस बनती है जिससे कुछ लोगों को बिल्कुल भी नहीं होती है। वो एग्जाम्पल के तौर पर जैसे गेहूं से बनी चीज़ों से कुछ लोगों को गैस हो जाती है, डेयरी प्रोडक्ट से कुछ लोगों को बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। कुछ लोग तो आइसक्रीम खाने के बाद बहुत ज़्यादा गैस और पेट फूला हुआ महसूस करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि उनका शरीर पर्याप्त मात्रा में लैक्टेज नहीं बनाता है। लैक्टेज एक एंजाइम है जो कि डेयरी उत्पादों में मौजूद शुगर को हजम करने में मदद करता है। तो जिस भी प्रोडक्ट से आपको लगता है कि मुझे प्रॉब्लम होती है, मैं उसे हजम नहीं कर पा रही हूँ, उस चीज़ को आपको अवॉइड करना चाहिए। बाहरी वसायुक्त खाने से आपको बचना चाहिए। इन खाने को पचाने के लिए आपको काफ़ी मेहनत लगती है, इसलिए पेट को खाली होने में भी समय लगता है। बाहर का खाना खाने से ज़्यादा से ज़्यादा बचना चाहिए। आप केला, संतरा, खीरा, अंगूर, चकोतरा, ब्लूबेरी, गाजर, लाल शिमला मिर्च, अदरक, फ्रेंच बीन्स, पालक, पत्ता सलाद, कद्दू, शलजम, टमाटर, मूली, मीठी मकई, इन सब चीज़ों का सेवन कर सकती हैं। अब बात आती है कि अधिक गैस बनने पर आ, मैं क्या करूं जिससे कि मुझे इससे राहत मिल सके। देखिए, दिन में दो या तीन बार अधिक मात्रा में भोजन करने के बजाय पूरे दिन में कई छोटे-छोटे आहार लेते रहें। आराम से खाना खाएं। भोजन को निगलने से पहले अच्छी तरह चबाएं। इससे आपके शरीर को भोजन को पचाने में मदद मिलती है। कोशिश करें कि खाना खाते समय आप हवा ना गटकें, क्योंकि इससे पेट में फुलावट की समस्या हो, हो जाती है। मुंह बंद करके धीरे-धीरे चबाएं और कोशिश करें कि खाना खाते समय बातें ना करें। च्युइंगम खाने और धूम्रपान करने से आप अतिरिक्त हवा गटक सकती हैं। प्रेगनेंसी में धूम्रपान करना आपके गर्भस्थ शिशु के लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। इसीलिए यदि आपने अभी तक धूम्रपान करना नहीं छोड़ा है तो उसे बिल्कुल बंद कर दें। तनाव को कम करने का प्रयास करें और रिलैक्स होकर प्राणायाम या योगा ज़रूर करें। कुछ लोग उत्साहित या चिंतित होने पर अधिक हवा निगल लेते हैं। सीधे बैठकर खाएं या पिएं, फिर चाहे आप थोड़ा सा स्नैक ही क्यों ना खा रही हों। ऐसा इसलिए ताकि भोजन को पचाते समय आपका पेट दब ना रहा हो। सोडा युक्त चीज़ों का सेवन ना करें क्योंकि इनसे ज़्यादा डकार आती है और आपका पेट फूला फूला रहता है। अगर आप चाहें तो पिपरमिंट चाय आजमा कर देख सकते हैं, इससे गैस और फुलावट में काफ़ी आराम मिलता है। कब्ज से बचाव रखें या इसका उपचार कराएं क्योंकि इससे पेट फूलने की समस्या बढ़ सकती है। कुछ व्यायाम ज़रूर करें, तेज़ी से टहलना भी आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। यदि आपको कुछ चीज़ें खाना पसंद है, आप उनको नहीं छोड़ सकते, तो उन चीज़ों को खाकर, जैसे कि कुछ बाहर का आपका खाने का मन है, आप चाहती हैं कि खाएं लेकिन गैस की वजह से आप डर रही हैं, तो उन चीज़ों को खाने के बाद वॉक ज़रूर करें जिससे कि उनको डाइजेस्ट कर सकें और सोने से कम से कम तीन से चार घंटे पहले उन चीज़ों को आप सेवन करें।
तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।